नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों हम लोग सॉल्व कर रहे थे Rajasthan CHO model papers और आज का अपना final and last model paper है सातवां, ये अभी हम सॉल्व करने वाले हैं। इससे पहले अपन ने छः मॉडल पेपर सॉल्व कर लिए हैं। अगर वो आपने नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको Rajasthan CHO model papers के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप सारे पेपर्स की आंसर की देख सकते हैं। पेपर्स आप सभी को साढ़े छः बजे हमारे Telegram group के अंदर और चैनल के अंदर मिल ही जाता है। जिनको नहीं मिला है वो टेलीग्राम पे जाए और वहाँ पे सर्च करें Nursing Challengers और वहाँ पे अपने आप को ऐड कर ले, वहाँ पे ये सारे के सारे पेपर्स आपको मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और फटाफट से इस पेपर की आंसर की भी सॉल्व कर लेते हैं। पहला सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है जो आपको पूछा गया था। बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिए हैं लेकिन कुछ लोगों ने गलत जवाब भी दिए हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया, Vitamin A supplementation is given to children from the age of one to six years for every. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया कि जो वाइट विटामिन ए सप्लीमेंटेशन जो है वो बच्चों को दिया जाता है एक साल से लेकर छः साल तक के बच्चों को। अब आपको ये पूछना चाह रहा है कि कितने महीने से ये डोज दी जाती है। तो देखिए सबसे पहले है ट्वेल्व मंथ, नेक्स्ट है नाइन मंथ, नेक्स्ट है सिक्स मंथ, नेक्स्ट है थ्री मंथ। जिन्होंने नाइन मंथ लिखा है उनका आंसर क्या है, गलत है। नौवें महीने पे जो विटामिन ए है उसकी फर्स्ट डोज जो है बच्चों को पिलाई जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको ये पूछना चाह रहा है कि विटामिन ए की जो डोज पिलाई जाएगी एक साल से लेकर छः साल तक के बच्चों को, वो कब पिलाई जाएगी। तो आपको यहाँ पे आंसर में क्या करना है, ऑप्शन सी। जिन्होंने भी ऑप्शन सी किया है बिल्कुल सही जवाब है। प्रत्येक छः महीने से पहली डोज मान लीजिए आपने नौ महीने पे पिला दी, ठीक है, नौ महीने पे आपने क्या कर दी, पहली डोज पिला दी। उसके बाद आपको प्रत्येक छः महीने से विटामिन ए सप्लीमेंटेशन बच्चों को देना ही देना है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the symptoms of false labour are all of the following except. बहुत ही अच्छा सवाल है कि जो फॉल्स लेबर है उसके सभी के सभी क्या है, सिम्टम्स है, एक को छोड़कर। एक्सेप्ट से सवाल पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पे कौन कौन से सिम्टम्स है जो फॉल्स लेबर के हैं और कौन सा है जो नहीं है, एक्सेप्ट आपको पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले देखिए, intervals between contractions remain longer, ये फॉल्स लेबर पेन का सिम्टम है। नेक्स्ट है हेड्स रिमेन फ्री, ये भी है। Next emptying of bowel may lead to relief of symptoms, bowel empty हो जाएगा तो सिम्टम्स भी रिलीफ होंगे, तो ये क्या है, ये भी फॉल्स लेबर पेन का ही सिम्टम है। नेक्स्ट है pain occurs at regular interval, तो ये क्या है आपका फॉल्स लेबर पेन का सिम्टम नहीं है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पे क्या बोला इन्होंने, pain occurs at regular interval, regular interval से जो पेन आते हैं वो आपका ट्रू लेबर पेन कहलाता है। लेकिन यहाँ पे आपको क्या पूछा गया है, सभी के सभी सिम्टम किसके हैं, फॉल्स लेबर के, कौन सा एक नहीं है, तो ये ट्रू का है तो ये फॉल्स लेबर पेन का नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, The major cause of nutritional blindness in children usually as sorry between the age of one to three years is called. देखिए आपको सिंपल सा सवाल ये पूछा गया है कि जो एक से लेकर तीन साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें मेजर जो न्यूट्रिशनल ब्लाइंडनेस होता है उसका जो कारण जो है, मतलब उन बच्चों में मेजर जो है न्यूट्रिशनल ब्लाइंडनेस होता है एक से तीन साल तक के बच्चों में, उसे क्या कहते हैं, ये आपको पूछा गया। फर्स्ट है xerophthalmia, next night blindness, next blindness, next none of the above, next आपका ई ऑप्शन जिनको नहीं आता वो ई ऑप्शन के साथ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे जिन्होंने भी ऑप्शन ए लिखा है बिल्कुल सही जवाब लिखा है। एक से लेकर तीन साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें जो न्यूट्रिशनल ब्लाइंडनेस का मेजर कॉज होता है वो होता है आपका जीरोप्थैल्मिया। यानी न्यूट्रिशनल ब्लाइंडनेस की वजह से जो डिजीज कंडीशन होगी वो कौन सी होगी, जीरोप्थैल्मिया। यहाँ पे ब्लाइंडनेस वाला जिन्होंने भी ऑप्शन किया है गलत जवाब है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा सवाल है। The equipment use to carry small quantities of vaccine for outreach programme is called. कौन सा वो इक्विपमेंट है जो हम यूज करते हैं किसके लिए, स्मॉल क्वांटिटीज ऑफ वैक्सीन, यानी कि थोड़ी सी वैक्सीन आपको लेनी है। मान लीजिए आप पाँच से सात जो है वाइल आप वैक्सीन की ले रहे हैं और आप कम से कम भी मान लीजिए कि दस पंद्रह या बीस पच्चीस बच्चों को आप वैक्सीन एडमिनिस्टर करने जा रहे हैं, तो आप आउटरीच एरिया में जा रहे हैं, मतलब फील्ड में आप जा रहे हैं, उस दौरान कौन सा इक्विपमेंट यूज़ करेंगे। बिल्कुल सिंपल सा सवाल ये पूछा गया है। फर्स्ट देखिए वॉक इन फ्रीजर, नहीं, ऐसा हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करेंगे ही नहीं, इक्विपमेंट यूज़ करेंगे ही नहीं। नेक्स्ट है वॉक इन कूलर, ये भी हम यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट वैक्सीन कैरियर बिल्कुल यूज़ करेंगे। नेक्स्ट आइस पैक, ये भी यूज़ करेंगे। लेकिन यहाँ पे बात आ रही है कि कौन सा इक्विपमेंट यूज़ करेंगे। इक्विपमेंट आपको बताना है ऑप्शन सी, यानी ऑप्शन सी वैक्सीन जो कैरियर होता है उसी के अंदर आपके आइस पैक्स रखे जाते हैं और आइस पैक्स के बीच में होती है आपकी वैक्सीन। तो यहाँ पे जो वैक्सीन कैरियर है इनकी मदद से या वैक्सीन कैरियर के अंदर आइस पैक्स रखें, उनके अंदर वैक्सीन रखें, हम आउटरीच जो एरिया है या फिर जो फील्ड है वहाँ पर जाकर भी हम वैक्सीनेशन कर सकते हैं, वैक्सीन जो है बच्चों को प्रोवाइड करवा सकते हैं। जो इक्विपमेंट यूज़ लेंगे स्मॉल क्वांटिटी जो वैक्सीन को आउटरीच ले जाकर बच्चों को लगाने के लिए, वो हम यूज़ लेंगे वैक्सीन कैरियर। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the poisoning caused due to ingestion of foods contaminated by living bacterias is all except. देखिए बहुत ही अच्छा सवाल पूछा गया है कि जो पॉइजनिंग होगी वो किसकी वजह से हो रही है, इंजेशन ऑफ फूड्स, कुछ जो फूड्स है उनके खाने की वजह से जो है पॉइजनिंग हो रही है। कंटामिनेटेड जो फूड होता है उसकी वजह से पॉइजनिंग हो सकती है, क्योंकि उनमें क्या होते हैं, लिविंग बैक्टीरियाज। तो सभी के सभी की है, जो सभी के सभी बैक्टीरियाज की पॉइजनिंग है वो सही है एक को छोड़कर, यानी कि जो कंटामिनेटेड फूड के इंजेक्शन से जो पॉइजनिंग होगी वो सभी की सभी होगी, लिविंग बैक्टीरिया हैं कौन सी नहीं होगी, ये आपको पूछा गया है। फर्स्ट साल्मोनेला पॉइजनिंग बिल्कुल होती है, नेक्स्ट स्टेफाइलोकोकल पॉइजनिंग बिल्कुल होती है, नेक्स्ट बॉटुलिज्म ये भी होती है, नेक्स्ट केमिकल पॉइजनिंग ये नहीं होती। तो यहाँ पे जो ऑप्शन डी जिन्होंने भी किया है बिल्कुल सही जवाब है। एक्सेप्ट से आपको पूछा गया है तो ऑप्शन डी केमिकल पॉइजनिंग आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल सिंपल सा सवाल है। House fly is responsible for spread of. House fly जो है वो क्या स्प्रेड करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है? देखिए सबसे पहले diarrhoea, next dysentery, next cholera, next all of these. तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। हाउस फ्लाई जो होती है वो डायरिया भी कोज करती है, ये स्प्रेड कर सकते हैं, डिसेंट्री भी स्प्रेड करते हैं एंड कॉलेरा, तीनों ही कंडीशंस जो डिजीज कंडीशंस है वो स्प्रेड करने में रेस्पॉन्सिबल होती है हाउस फ्लाई। ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the first referral level in the health care system is. Health care system के अंदर फर्स्ट रेफरल लेवल जो होगा वो कब माना जाएगा? तो देखिए सबसे पहले primary health care, next secondary health care, next tertiary health care, next primordial health care, next है क्वेश्चन नॉट अटेम्प्टेड। जिनको नहीं आता वो ऑप्शन ई के साथ जा सकता है, फालतू आपको नेगेटिव मार्किंग से अपना नुकसान नहीं करवाना। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट रेफरल लेवल आपको पूछा गया है हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर, तो आपको राइट जवाब करना है option B. Secondary health care जो होती है वो आपकी फर्स्ट रेफरल लेवल की जो है केयर कहलाती है। हेल्थ केयर सिस्टम में फर्स्ट रेफरल लेवल की अगर कोई केयर होती है तो आपकी कहलाती है सेकेंडरी हेल्थ केयर, जिसमें early diagnosis and early treatment आता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा सवाल है, ये आपको हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया, how many times baby should pass the urine during phototherapy. यानी कि एक बच्चा है जिसको फोटोथेरेपी पे रखा गया है और उस बच्चे को आप या फिर उस बच्चे का यूरिन जो आउटपुट होगा वो नॉर्मली कितने टाइम होगा, ये आपको सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए फर्स्ट है seven to nine times per day, next है ten to twelve times per day, next four to six times per day, next one to eight times per day, next question not attempted. जिनको नहीं आता वो ऑप्शन ई के साथ जा सकता है, नेगेटिव मार्किंग आपको नहीं करवानी है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपका सही जवाब होगा, जिन्होंने भी ऑप्शन सी लिखा है बिल्कुल सही जवाब लिखा है। अगर बच्चा जॉन्डिस का है और फोटोथेरेपी उस बच्चे को दी जा रही है तो वो कितनी टाइम यूरिन आउटपुट करेगा, एक दिन में चार से छः बार यूरिन आउटपुट नॉर्मली वो करेगा ही करेगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। Route of administration of PPD for tuberculin test is.
ट्यूबरकुलिन टेस्ट के लिए क्या करते हैं, पीपीडी प्यूरिफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव्स जो है वो एडमिनिस्टर करते हैं। आपको रूट पूछा गया है, ट्यूबरकुलिन टेस्ट के लिए जो पीपीडी एडमिनिस्टर किए जाते हैं वो किस रूट से एडमिनिस्टर करते हैं। फर्स्ट है सबक्यूटेनियस, नेक्स्ट है इंट्राडर्मल, नेक्स्ट है इंट्रामस्कुलर, नेक्स्ट है इंट्रावेनस। तो यहाँ पे आपका बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन बी, ऑलमोस्ट सभी ने सही जवाब दिया है। इंट्राडर्मल जो है पीपीडी एडमिनिस्टर की जाती है ट्यूबरकुलिन टेस्ट के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the cause of pain in labour due to is due to all of the following factors except. देखिए लेबर के दौरान जो पेन होता है वो किन किन की वजह से हो सकता है, मतलब जो भी यहाँ पे वजह दी गई है उन सभी की वजह से जो है, या फिर जो फैक्टर्स आपको दिए गए हैं इन सभी फैक्टर्स की वजह से क्या हो सकता है, लेबर के दौरान पेन हो सकता है, एक्सेप्ट एक को छोड़कर। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले myometrial ischaemia during contractions, next है इनएफिशिएंट सेडेशन, नेक्स्ट है cervical stretching during dilation, next peritoneal stretching over the fundus. तो यहाँ पे ये पूछा गया है कि कौन सा एक फैक्टर जो लेबर के दौरान पेन कॉज नहीं करेगा, यही तो आपको पूछना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा option B, inefficient sedation. Inefficient sedation को छोड़कर बाकी जो तीन फैक्टर्स दिए गए हैं ये सभी के सभी पेन लेबर के दौरान पेन को इंडिकेट करते हैं। यानी कि मायोमेट्रियल इस्चीमिया ड्यूरिंग कॉन्ट्रैक्शंस तो भी क्या होगा, पेन होगा। सर्वाइकल स्ट्रेचिंग जब होगी डायलेशन के दौरान तो भी पेन होगा। पेरिटोनियल स्ट्रेचिंग होगी और द फंडस तो भी पेन होगा। तो ये सभी के सभी क्या है, कॉज है। ये जो फैक्टर्स आपको तीन बताए गए हैं ये लेबर पेन की क्या है, कॉज है। एक जो नहीं है वो कौन सा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए क्रॉस मैच वाले क्वेश्चंस आ चुके हैं, बहुत ही अच्छा सवाल है ये सवाल। जो पहला सवाल आ गया है ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, आगे भी पूछा जाएगा, कोई सा भी यहाँ से पूछा जा सकता है। तो देखिए सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले नेजल कैनुला, नेजल कैनुला से हम कितने क्या ऑक्सीजन एडमिनिस्टर कर सकते हैं, कितने परसेंटेज में हम कर सकते हैं, ये आपको बहुत बार पूछा जा चुका है, आगे भी पूछा जाएगा। तो सबसे पहले है नेजल कैनुला। नेजल कैनुला से हम ऑक्सीजन एडमिनिस्टर कर सकते हैं one to six litre per minute, और जो परसेंटेज एफ आई ओ जो F I O two level होगा वो होगा आपका twenty four to forty three percentage. तो यहाँ पे नेजल कैनुला की जो वैल्यू है वो आपकी आ जाएगी one to six litre per minute. Next है सिंपल मास्क। सिंपल मास्क की जो वैल्यू होती है या फिर कितनी ऑक्सीजन हम सिंपल मास्क से दे सकते हैं तो वो होगी five to eight litre per minute. Percentage ratio पूछे तो forty to sixty percentage. Next है partial rebreather mask. Partial rebreather mask एक है non rebreather mask. Non rebreather mask से तो आपको पता ही है कि सबसे ज़्यादा अगर ऑक्सीजन देनी है तो किससे दे सकते हैं हम, नॉन रिब्रीदर मास्क से, और ये बहुत बार सवाल पूछा जा चुका है। तो देखिए नॉन रिब्रीदर से हम सबसे ज़्यादा दे सकते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन जो फोर्थ है वो इसके रिगार्डिंग क्या है, सही है, twelve to fifteen litre per minute, और इसका जो F I O two ratio होता है वो नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट होता है। हंड्रेड परसेंट अगर ऑक्सीजन देना हो तो नॉन रिब्रीदर मास्क से हम दे सकते हैं। सबसे ज़्यादा अगर ऑक्सीजन डिलीवर करनी हो तो हम किससे करते हैं, नॉन रिब्रीदर मास्क से। बारह से पंद्रह लीटर पर मिनट जो है ऑक्सीजन दे सकते हैं नॉन रिब्रीदर मास्क से। जो आपका बच गया वो कौन सा है, partial rebreather mask, eight to twelve, eight to eleven litre per minute, और जो रेशियो होगा वो होगा आपका फिफ्टी टू नाइन्टी परसेंटेज। तो यहाँ पे देखिए जो ए है उसका थ्री हो जाएगा, बी है उसका फर्स्ट हो जाएगा, सी जो है उसका सेकंड हो जाएगा और डी जो है उसका फोर्थ हो जाएगा। तो तीन एक दो चार किस में आ रहे हैं, तीन एक दो चार, ऑप्शन जो बी है वो बिल्कुल सही जवाब है। जिन्होंने भी ऑप्शन बी लिखा है सही जवाब लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे एक तरफ कुछ कंडीशंस दे रखे हैं और दूसरी तरफ उनके साइन एंड सिम्टम्स दे रखे हैं। चलिए यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। मान लीजिए यहाँ पे ये कंडीशन है थायरोटॉक्सिकोसिस, इसके बारे में आपको नहीं पता, कोई बात नहीं, इसके बारे में नहीं पता है तो आप टिटेनी के बारे में तो आपको पता ही होगा। टिटेनी एंड फियोक्रोमसाइटोमा, इन दो के बारे में अगर पता है, या फिर फियोक्रोमसाइटोमा के बारे में पता नहीं आपको, एडिसन डिजीज के बारे में पता है, तो जिनके बारे में आपको पता है सबसे पहले वहीं देख लीजिए, उनका मिलान आप कर लीजिए। एक या दो का आप मिलान करेंगे मतलब आपका जो क्वेश्चन है वो कंप्लीटली सॉल्व हो जाएगा। वैसे मैं आपको पहले बता देता हूँ, थायरोटॉक्सिकोसिस, थायरोटॉक्सिकोसिस में जो साइन एंड सिम्टम्स देखने को मिलेंगे वो देखने को मिलेंगे high temperature, tachycardia, irritability, delirium and coma. Thyrotoxicosis अगर पेशेंट को होता है तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, टेकीकार्डिया होगा, इरिटेबिलिटी रहेगी, डिलीरियम की कंडीशन डेवलप हो सकती है और पेशेंट कोमा में भी जा सकता है। नेक्स्ट आता है आपका टिटेनी। टिटेनी जो है उसके साइन एंड सिम्टम्स है यहाँ पे थर्ड, यानी कि नमनेस और twitching of extremities, spasm of glottis, positive Chvostek and Trousseau sign. Trousseau and Chvostek sign जो है वो पॉजिटिव किसमें देखने को मिलेंगे, टिटेनी में, हाइपोकैल्सीमिया में। हाइपोकैल्सीमिया होगा मतलब नमनेस रहेगी एंड एक्सट्रीमिटीज में ट्विचिंग होगी और ग्लॉटिस मसल्स का क्या हो जाएगा, स्पाज्म हो जाएगा। तो ये सारे के सारे सिम्टम जो है टिटेनी में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट आता है आपका फियोक्रोमसाइटोमा। फियोक्रोमसाइटोमा जो कंडीशन डेवलप होती है वो होती है आपके increase secretion of epinephrine and norepinephrine. Norepinephrine और एपिनेफ्रिन के इंक्रीज सिक्रेशन से होने वाली कंडीशन है आपकी फियोक्रोमसाइटोमा। अगर आपको ऐसा ना दिया जाए और डायरेक्टली आपको बोल दी जाए इंक्रीज सिक्रेशन ऑफ कैटाकोलामाइन, तो आपको वहां पर भी ध्यान रखना है एपिनेफ्रिन एंड नॉन नॉर एपिनेफ्रिन दोनों को कंबाइंडली क्या कहा जाता है, कैटाकोलामाइन। तो इंक्रीज सिक्रेशन ऑफ कैटाकोलामाइन से होने वाली डिजीज कंडीशन कौन सी है, फियोक्रोमसाइटोमा।
नेक्स्ट आपकी बचती है एडिसन डिजीज। एडिसन डिजीज का इसके सामने ही है, जो बच गया वो एडिसन डिजीज का है। Increase brown bronze pigmentation, Addison disease में पिगमेंटेशन ज़्यादा होता है स्किन का, है ना, ये तो आप सभी को पता है। तो यहाँ पे देखिए increase bronze pigmentation of skin, next vomiting भी होगी, डायरिया भी होगा और हाइपोटेंशन। डायरिया हो रहा है, वॉमिटिंग हो रही है, मतलब हाइपोवोल्यूमिया में पेशेंट को डेवलप हो रहा है, मतलब हाइपोटेंशन तो होगा। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी जो है उसका फोर्थ हो जाएगा। तो इनको मैच कीजिए, दो तीन एक एंड चार। यहाँ पे देखिए दो तीन एक और चार, दो तीन एक चार कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, दो तीन एक चार। देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही जवाब है, जिन्होंने ऑप्शन बी लिखा है सही जवाब लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरफ आपको डेफिनेशन दी गई है, दूसरी तरफ आपको कुछ टर्मिनोलॉजी दी गई है। ये जो आपके हीट ट्रांसफ़र होती है उनसे रिलेटेड यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस दी गई है। सबसे पहले है कंडक्शन। कंडक्शन का मतलब होता है transfer of heat from one object to another by direct contact. Direct contact से एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में अगर हीट ट्रांसफर हो रही है वो आपकी कहलाती है कंडक्शन। नेक्स्ट है रेडिएशन। रेडिएशन का मतलब है transfer of heat from one object to another object without actual contact. देखिए कंडक्शन में क्या हो रहा है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट हो रहा है, और रेडिएशन में क्या हो रहा है, विदाउट एक्चुअल कॉन्टेक्ट अगर वन ऑब्जेक्ट से अनदर ऑब्जेक्ट में हीट ट्रांसफर हो रही है तो आपकी कहलाती है रेडिएशन। नेक्स्ट आती है आपकी इवेपोरेशन। इवेपोरेशन इसका मतलब है water vapour released by skin या perspiration cools body surface which decrease which decrease body temperature. Vapour के थ्रू अगर हीट लॉस हो रही है तो वो कंडीशन कहलाती है आपकी evaporation, evaporation. Next and last है कन्वेक्शन। कन्वेक्शन का मतलब जो बच गया आपका वो कन्वेक्शन है। कन्वेक्शन का मतलब हो गया transfer of heat away from the body by air movement. Air movement से बॉडी से जो हीट है वो अगर लॉस हो रही है वो कंडीशन आपकी कहलाती है कन्वेक्शन। चलिए इनको मैच कीजिए। यहाँ पे सबसे पहला जो है वो देखिए थ्री, देन उसके बाद फर्स्ट, देन उसके बाद second, first second and fourth. तो ये देखिए यहाँ पे थ्री वन टू फोर जिस ऑप्शन में आ रहा है वो आपका सही जवाब है। थ्री वन टू फोर यानी ऑप्शन ए जो है वो आपका सही जवाब होगा। ठीक है, जिन्होंने ऑप्शन ए लिखा है सही जवाब लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे एक तरफ कुछ सेल के नाम दे रखे हैं तो दूसरी तरफ उन सेल से क्या सिक्रीट होता है वो आपको दे रखा है। सबसे पहले है stomach cell wall secrete. Stomach जो सेल वॉल है वो क्या सिक्रीट करती है, यहाँ पे आपको बता देना है जो स्टमक सेल वॉल होती है वो गैस्ट्रिन सिक्रेट करती है, जो स्टिमुलेट करती है फ्लो ऑफ गैस्ट्रिक जूस को। गैस्ट्रिन रिलीज होगा कहाँ से? सिक्रेट होगा स्टमक सेल वॉल से, जो क्या करेगा? गैस्ट्रिक जूस के फ्लो को स्टिमुलेट करेगा। नेक्स्ट आती है आपकी चीफ सेल। चीफ सेल्स जो होती है वो आपकी सिक्रीट करती है पेप्सिन। पेप्सिन कहाँ से सिक्रीट होता है? चीफ सेल से। Next parietal cell. Parietal cell जो है वो सिक्रीट करती है आपका एच सी एल यानी hydrochloric acid and intrinsic factor. Parietal cell से रिलीज होता है H C L and intrinsic factor. ये क्वेश्चन जो है वो बहुत बहुत बार पूछा जा चुका है, आगे भी पूछा जाएगा, तो ध्यान रखना पेराइटल सेल से सिक्रेट होते हैं आपके H C L and intrinsic factor. Next जो बच गया वो आपका है गॉबलेट सेल। तो गॉबलेट सेल जो है वो बच गया, वो गॉबलेट सेल सिक्रेट करेगी म्यूसिन। म्यूसिन जो है वो गॉबलेट सेल सिक्रेट करती है। चलिए इनको मिलान करते हैं। ए जो है उसका सेकंड हो जाएगा, देन जो बी है उसका थर्ड हो जाएगा, देन उसके बाद फर्स्ट हो जाएगा, देन उसके बाद फोर्थ हो जाएगा। यानी कि दो तीन एक चार, दो तीन एक चार किस ऑप्शन में आ रहा है वहीं आपका सही जवाब होगा। दो तीन एक चार, ऑप्शन सी जो है वो आपका सही जवाब है। दो तीन एक चार यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरफ कुछ टर्मिनोलॉजी आपको दी गई है नर्वस सिस्टम की, दूसरी तरफ उनके फंक्शंस दिए गए हैं। तो सबसे पहले देखिए सेल बॉडी। सेल बॉडी जो है उसका काम होता है contains a nucleus and other cytoplasmic matter, यानी जो सेल बॉडी होती है उसमें न्यूक्लियस होता है और अदर जो साइटोप्लाज्मिक मैटर है वो प्रेजेंट होता है कहाँ पे, सेल बॉडी के अंदर। नेक्स्ट आपकी डेंड्राइट्स। डेंड्राइट्स जो है वो कैरी करती है आपके इम्पल्सेज कहाँ से, towards cell body. So cell body से टुवर्ड्स जो इम्पल्सेज है वो कैरी करने का काम किसका होता है, डेंड्राइट्स का। नेक्स्ट है एक्सोन। एक्सोन जो है वो आपका है, इसी के सामने देखिए, point of contact between axon of one cell and dendrite of another cell. Axon वो पॉइंट है जहाँ पे एक तरफ से एक्सोन और दूसरी तरफ से डेंड्राइट्स एक जगह मिलते हैं, वो पॉइंट आपका कहलाता है एक्सोन। ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है, एक्सोन को लेकर डेफिनेशन पूछी जा चुकी है, एम्स नॉर्सेट हो चाहे ए एस I C हो, है ना, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट आता है आपका सिनेप्स। सिनेप्स जो बच गया वो आपका सिनेप्स है, carries impulses away from the cell body, यानी कि एक जो डेंड्राइट्स है वो तो क्या कर रहे हैं, सेल बॉडी से दूर भेज रहे हैं इम्पल्सेज को। सिनेप्स जो है, सॉरी, वो जो सेल बॉडी की तरफ आ रही है इम्पल्सेज वो तो आपकी डेंड्राइट्स है, और जो दूर भेज रही है सेल बॉडी से वो इम्पल्सेज कैरी करती है आपकी सिनेप्स, ठीक है। तो अवे फ्रॉम सेल बॉडी हो रहा है वो आपका सिनेप्स है, और टुवर्ड्स सेल बॉडी हो रहा है मतलब वो डेंड्राइट्स है। तो यहाँ पे इनको मैच कीजिए, ए जो है उसका सेकंड, ए जो है उसका सेकंड, बी जो है उसका फर्स्ट, सी जो है उसका थर्ड, डी जो है उसका फोर्थ, यानी कि दो एक तीन चार। देखिए कौन से ऑप्शन में है, दो एक तीन चार, बिल्कुल सी ऑप्शन जो है वो आपका सही जवाब हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे एक तरफ एन्यूरिज्म दे रखा है, दूसरी तरफ इनके डिस्क्रिप्शन या फिर करेक्टरिस्टिक फीचर्स आप बोल सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे सेकुलर एन्यूरिज्म, ये most common type of aneurysm है। सबसे पहला सवाल तो यही बनता है कि most common type of aneurysm कौन सा है। तो यहाँ पे यही चार ऑप्शंस मिलेंगे आपको, वहाँ पे आपको आंसर में करना होगा सेकुलर एन्यूरिज्म। ये पहले भी एग्जाम्स में पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा। तो जो most common type of aneurysm है वो कौन सा है, सेकुलर एन्यूरिज्म। चलिए, सेकुलर एन्यूरिज्म का मतलब होता क्या या फिर इससे कौन सी जो है करेक्टरिस्टिक फाइंडिंग देखने को मिलती है। सेकुलर एन्यूरिज्म में क्या होता है, pouch like projection on one side of artery. Artery के एक साइड में क्या हो जाएंगे, पाउच लाइक प्रोजेक्शंस बन जाएंगे, वो कंडीशन आपकी कहलाएगी सेकुलर एन्यूरिज्म। नेक्स्ट है fusiform sorry fusiform aneurysm. Fusiform aneurysm में क्या होगा, एंटायर जो सर्कमस्टांसेज होगी आर्टीरियल वॉल की वो क्या हो जाएगी, डायलेट हो जाएगी। ऑल ओवर जो भी आर्टीरियल वॉल है उसकी जो भी सरकमफेरेंस है वो सारी सारी की सारी क्या हो जाएगी, डायलेट हो जाएगी। नेक्स्ट सॉरी नेक्स्ट देखिए माइकोटिक एन्यूरिज्म। माइकोटिक एन्यूरिज्म का मतलब है आपका, यहाँ पे देखिए माइकोटिक एन्यूरिज्म का tiny weakness in arterial walls resulting from infection. Infection की वजह से हो सकता है कि जो आर्टेरियल वॉल हो वो वीक हो जाए, वो आपकी कंडीशन कहलाती है माइकोटिक एन्यूरिज्म। नेक्स्ट है डिसेक्टिंग एन्यूरिज्म। डिसेक्टिंग एन्यूरिज्म जो आपका बच गया वो आपका डिसेक्टिंग एन्यूरिज्म है। तो tear in the inner lining of an arteriosclerotic aortic wall causes blood to form a hematoma between layers of the artery. तो यहाँ पे जो डिसेक्टिंग एन्यूरिज्म है उसका डिस्क्रिप्शन आपका सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, सेक्युलर एन्यूरिज्म का आपका थर्ड हो जाएगा और जो फ्यूजीफॉर्म है उसका फर्स्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले थर्ड, उसके बाद फर्स्ट, देन उसके बाद फोर्थ एंड देन उसके बाद सेकंड, यानी कि तीन एक चार दो कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं, तीन एक चार दो। देखिए बिल्कुल यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरफ डेफिनेशन है, दूसरी तरफ आपको वाइटल स्टैटिस्टिक्स दिए गए हैं। सबसे पहले देखिए इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, बिल्कुल सिंपल सा है। Infant mortality rate and maternal mortality rate, इनके बारे में तो आपको पता ही है। देखिए इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है, इसको डिस्क्राइब कर रहा है number of one to eleven sorry यहाँ पे जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है उसका थर्ड होगा number of children dying within one year of birth and total number of live birth into one thousand. Hundred तो होगा ही नहीं, ठीक है, ये तो होगा ही नहीं आईएमआर का। आईएमआर की जो डेफिनेशन है या फिर जो आईएमआर को इंडिकेट करते हैं वो करते हैं number of children dying within one year, एक साल में जो बच्चे मरते हैं, ठीक है, किसमें से, बर्थ में से। एक साल में कितने बच्चे मरे और कितने बच्चों का टोटल जन्म हुआ, उनको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपकी क्या आ जाएगी I M R, infant mortality rate. Next है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट। यहाँ पे मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट की जो डेफिनेशन है वो आपकी फर्स्ट है, number of women dying during pregnancy, deliveries and postpartum. Postpartum, delivery और प्रेगनेंसी, इन तीन कंडीशंस में अगर कोई भी वुमन जो ख़त्म हो गई है उनके number and total number of live birth, कितने बच्चों का लाइव बर्थ हुआ है उनके नंबर, उनको मल्टीप्लाई कर देना है वन लाख, एक लाख से, तो आपकी वैल्यू आ जाएगी M M R, maternal mortality ratio या फिर रेट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इम्यूनाइजेशन कवरेज, तो आपको दो तो आपको पता चल गए I M R and M M R, M M R and I M R, sorry option third, I M R के ऑप्शन थर्ड है, एम एम आर का फर्स्ट है। अब देखिए इम्यूनाइजेशन कवरेज, इम्यूनाइजेशन कवरेज का मतलब है number of nine to eleven month old child fully immunized, total number of children in the same age group into hundred. नौ नौ से लेकर ग्यारह महीने के जो बच्चे होते हैं वो फुली इम्यूनाइज हुए हैं। Total number of children in the same age, इस एज के जितने भी टोटल नंबर है बच्चों के उनसे इंटू हंड्रेड, ये आपकी इम्यूनाइजेशन कवरेज की क्या हो जाएगी, डेफिनेशन हो जाएगी या फॉर्मूला हो जाएगा। Next percentage of children with pneumonia treated with antibiotic, जो बच गया वो इसी का है। Number of children with pneumonia treated with antibiotic upon total number of children with pneumonia into hundred. तो एक तरफ न्यूमोनिया से जो ट्रीट हुए हैं एंटीबायोटिक्स, मतलब एंटीबायोटिक्स से ट्रीट हुए हैं जो भी बच्चे न्यूमोनिया से सफ़र कर रहे थे उनकी संख्या ऊपर आएगी। देन टोटल नंबर चिल्ड्रन जो न्यूमोनिया से सफ़र हुए थे उनकी जो काउंटिंग होगी वो नीचे आएगी। देन इंटू इनको हंड्रेड कर देना है, जो आपकी वैल्यू आएगी वो आ जाएगी आपकी percentage of children with pneumonia treated with antibiotic, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट है उसका थर्ड यानी कि थ्री, देन आपका first, then two, then fourth, यानी कि तीन एक दो चार, जहाँ पर भी आ रहा है तीन एक दो चार, बिल्कुल ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरफ आपको लोब दे रखी है, दूसरी तरफ इन लोब का क्या काम है। देखिए सबसे पहले लोब है आपकी फ्रंटल लोब। फ्रंटल लोब का काम होता है control of muscular movements necessary for speech या फिर ब्रोकाज एरियाज। ये जो मूवमेंट्स होते हैं, मस्कुलर जो मूवमेंट्स होते हैं उनको कंट्रोल करने का काम होता है एंड ये नेसेसरी होती है स्पीच में। फ्रंटल लोब के अंदर होता है ब्रोकाज एरियाज जो स्पीच में रेस्पॉन्सिबल होता है, तो वो आपका प्रेजेंट होता है कहाँ पे, फ्रंटल लोब के अंदर। नेक्स्ट देखिए पेराइटल लोब, पेराइटल लोब का मतलब है इंटरप्रीट सेंस ऑफ टेस्ट। जो टेस्ट का सेंस इंटरप्रीट होता है पर्सन को वो किस जगह पे होता है, पेराइटल लोब के अंदर। नेक्स्ट है आपकी टेम्पोरल लोब। टेम्पोरल लोब का मतलब है interpret sense of smell. Smell का जो आपको सेंस होता है वो आपका टेम्पोरल लोब से होता है। नेक्स्ट आपकी बच गई ऑक्सीपिटल लोब। ऑक्सीपिटल लोब तो बिल्कुल सिंपल है, देखने के लिए जो रेस्पॉन्स या फिर जो इंटरप्रिटेशन एज आपको पर्सन होता है वो ऑक्सीपिटल लोब से होता है। तो इनको मैच कीजिए, देखिए ए का दो, बी जो है उसका तीन, सी जो है उसका चार और देन फर्स्ट, यानी कि दो तीन चार एक किस में आ रहा है, दो तीन चार एक, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी में आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब होगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरफ आपको कुछ डिजीज कंडीशन दे रखी है तो दूसरी तरफ आपको साइन एंड सिम्टम्स इनके बताए गए हैं। अब देखना है कि कौन सा साइन एंड सिम्टम किसका है, फिर आपको क्या करना है, इनको मैच करना है। देखिए सबसे पहले पल्मोनरी एडिमा। पल्मोनरी एडिमा की कंडीशन में जब भी पेशेंट कोई पल्मोनरी एडिमा से सफ़र होगा तो उसमें कौन कौन से सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। रैपिड थ्री डी पल्स होगी, टैकिपनिया होगा, पिंक एंड फ्रॉदी स्पुटम्स होंगे, विजिंग क्रैकल्स साउंड सुनाई देगी, पैलर एंड साइनोसिस होगा, कॉल्ड काल्मी स्किन होगी एंड जेवीडी यानी जुगुलर वेन डिस्टेंशन उस पर्सन में देखने को मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है, pink pink and frothy sputum किस कंडीशन में देखने को मिलता है। यही मान लीजिए चारों ऑप्शंस आपको दे दिए गए तो आपको आंसर में क्या करना होगा, पल्मोनरी एडिमा। और आपको पूछ लिया जाए cool and clammy skin and jugular vein distension, तो भी आपको आंसर में क्या करना होगा फिर पल्मोनरी एडिमा। ध्यान रखना यहाँ से बहुत बार सवाल पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे ए जो है उसका थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस। पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस, इसमें पल्मोनरी वर्ड जुड़ा है, बाकी ट्यूबरकुलोसिस के जो सिम्टम है वही आपको यहाँ पे देखने हैं। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट जो है उसमें पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस के सिम्टम्स दिए हुए हैं। फीवर होगा, नाइट स्वेट होगी, वेट लॉस होगा, cough that progressively become worse and haemoptysis. Cough जो है वो कंटिन्यूस रहेगा एंड हिमोप्टाइसिस की कंडीशन डेवलप होगी, वो इंडिकेट करेगा आपका पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस को। नेक्स्ट है ए आर डी एस यानी एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। तो जो ए आर डी एस है उसमें देखने को मिलेगा आपको tachycardia, grunting respiration, intercostal retractions, cyanosis, tachycardia, grunting respirations and inter sorry intercostal retraction cyanosis. ये तो सेम हो गए, कोई बात नहीं, ठीक है। मतलब जो आपको यहाँ से बहुत बार सवाल भी पूछा जा चुका है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम का साइन है, वहाँ पे आपको दिया जाता है इंटरकोस्टल रिट्रैक्शन। एम्स नॉर्सेट में भी ये सवाल पूछा पहले जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा। जो एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम है उसमें टेकिकार्डिया होगा, ग्रंटिंग रेस्पिरेशंस देखने को मिलेगी, इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन होगा एंड साइनोसिस होगा। नेक्स्ट आपका न्यूमोथोरेक्स, जो बच गया वो आपका न्यूमोथोरेक्स होगा। न्यूमोथोरेक्स में क्या होगा, tachycardia, hypotension, rapid shallow respiration होंगी, कैसी, एसिमेट्रिक, डायफोरेसिस होगा एंड प्रोग्रेसिव साइनोसिस, ये न्यूमोथोरेक्स में देखने को मिलेंगे। देखिए यहाँ पे फर्स्ट जो है उसका थर्ड, सेकंड जो है उसका फर्स्ट, सी जो है उसका फोर्थ एंड जो डी है उसका सेकंड, यानी कि तीन एक चार दो, जहाँ पर भी आ रहे हैं तीन एक चार दो वहीं आपका सही जवाब है, तीन एक चार दो, यानी ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन आज की इस वीडियो का, बाकी हम आगे जब आपका पेपर हो जाएगा उसके आंसर की के साथ ही मिलेंगे। अदरवाइज अगर कोई इन्फॉर्मेशन होगी, जो लेटेस्ट अपडेट होगी, वो हम आप लोगों के साथ शेयर कर देंगे। देखिए यहाँ पे एक तरफ ब्रेन के कुछ पार्ट्स हैं तो दूसरी तरफ उनके फंक्शंस दिए हुए हैं। सबसे पहले है सेरिबेलम। सेरिबेलम का जो काम होता है वो होता है आपका कोऑर्डिनेशन का, यानी कि सेरिबेलम का जो काम होगा वो होगा coordinate skeletal muscles, contractions, promote posture and equilibrium and balance, balance equilibrium and posture को प्रमोट करना एंड स्केलेटल मसल्स का कोऑर्डिनेशन करना किसका काम है, सेरिबेलम का। नेक्स्ट है आपका थैलेमस। थैलेमस का काम होता है contribute to emotional component of sensation, pleasant और अनप्लीजेंट। जो भी इमोशनल कंपोनेंट होता है उनका जो चाहे वो प्लीजेंट हो या फिर अनप्लीजेंट हो, दोनों प्रकार के जो सेंसेशंस होते हैं, इमोशंस होते हैं, वो डेवलप होते हैं कहाँ पे, आपके हाइपोथैलेमस में। नेक्स्ट हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस का काम होता है हीट रेगुलेशन का, ठीक है, एपेटाइट एंड सेटाइटी सेंटर का। तो देखिए यहाँ पे जो सेकंड है contains appetite centre and satiety centre, satiety centre, appetite centre आपको पूछ लिया जाए तो हाइपोथैलेमस आपको आंसर में करना है। And serve as a heat regulating centre. Heat regulating centre के नाम से तो बहुत बार ये सवाल पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा। तो आपको आंसर में क्या करना है, हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस का काम होता है हीट रेगुलेशन का, सेटाइटी एंड एपेटाइट सेंटर का। नेक्स्ट है ऑप्टिक काइज्मा। ऑप्टिक काइज्मा का जो बच गया आपका वो ऑप्टिक काइज्मा का फंक्शन है। Point of crossing over dis discussing discussion of optic nerve fibre. तो देखिए यहाँ पे मतलब जो ऑप्टिक काइज्मा है वो एक पॉइंट है जहाँ से क्रॉसिंग ओवर होती है ऑप्टिक नर्व फाइबर्स की, वो आपका एरिया कहलाता है ऑप्टिक काइज्मा। तो इसको देखिए मैच कीजिए, सबसे पहले ए जो है उसके अंदर फोर्थ आ जाएगा, देन उसके बाद आपका फर्स्ट आ जाएगा, देन उसके बाद आपका सेकंड आ जाएगा, देन उसके बाद आपका थर्ड आ जाएगा। यानी चार एक दो तीन, चार एक दो तीन जिस ऑप्शन में आ रहा है वो आपका बिल्कुल सही जवाब है, चार एक दो तीन यानी ऑप्शन सी जिन्होंने भी किया है बिल्कुल सही जवाब है। तो दोस्तों ये थे अपने ट्वेंटी क्वेश्चंस जो हो चुके हैं और ये आज का अपना सातवां मॉडल पेपर भी कंप्लीट हो गया है। अब हम कोई भी अगर आपकी कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी तो हम आप लोगों को प्रोवाइड करवा देंगे, अदरवाइज जब आपका एग्जाम होगा उसके बाद आपके पेपर की आंसर की हम जल्दी सॉल्व भी करवा देंगे जब आपका एग्जाम हो जाएगा। तो फिर मिलेंगे दोस्तों नई वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.